नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर। आज हम आपको गोरोचन से जुड़े कुछ चमत्कारिक लाभों के बारे में बताएंगे। अक्सर पूजा में आपने गोरोचन का नाम सुना ही होगा। आप में से बहुत कम लोग जानते होंगे कि गोरोचन वास्तव में होता क्या है। गोरोचन गाय के पित्ताशय में बनने वाली एक अस्मरी है जो गाय के मृतावस्था के बाद प्राप्त की जाती है। यह इसलिए थोड़ी महंगी भी होती है। इसे गौपित्त के नाम से भी जाना जाता है। तो चलिए दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे कि इसका सेवन करने से आपको क्या-क्या लाभ मिल सकते हैं। सबसे पहले एक निवेदन उन सभी दर्शकों से जो आज पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं, कृपया हमारे चैनल की सदस्यता को ज़रूर ले लें ताकि आप हमसे जुड़े रहें, हमारे द्वारा दी गई जानकारी को रोज़ देख पाएँ और उनसे फ़ायदा भी उठा सकें। साथ ही सही जानकारी के लिए इसे अंत तक ज़रूर देखिएगा। गोरोचन का रस तिक्त होता है या गुण में रुक्ष होता है। गोरोचन का वीर्य उष्ण होता है। पचने पर गोरोचन का विपाक कटु होता है। गोरोचन पित्त सारक होता है एवं यह वात एवं कफ का शमन करने वाला माना जाता है। एक सौ पच्चीस मिलीग्राम से पाँच सौ मिलीग्राम तक आप इसका प्रयोग कर सकते हैं। इससे आपको फायदा होगा। आर्थिक स्थिति सुधारने और धन धान्य की प्राप्ति के लिए गोरोचन को एक चांदी की डिबिया में भरकर अपने पूजा स्थान में रखें और रोज देवी देवताओं की तरह इसकी भी पूजा कीजिए। इससे घर में बरकत आने लगती है। घर में यदि कोई वास्तु दोष है तो वह भी दूर हो जाता है और घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रभाव होता है। अगर आपके घर में कोई सदस्य बीमार है तो रविवार या मंगलवार के दिन एक छोटा चम्मच गुलाब जल में थोड़ा सा गोरोचन मिलाकर उस व्यक्ति को पिला दीजिए। गोरोचन का तिलक प्रतिदिन बीमार व्यक्ति को लगाइए तो वह बहुत जल्दी स्वस्थ होने लगेगा। मिर्गी या हिस्टीरिया के मरीज को गुलाब जल में थोड़ा गोरोचन घिसकर तीन दिन तक पिलाने से रोग में बहुत ही आराम मिलता है। इसके अलावा आप सर दर्द के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए केले में थोड़ा सा गोरोचन मिलाकर इसका लेप बना लीजिए और फिर इसे मस्तक पर लगाइए। इससे आपको सर दर्द में काफ़ी आराम मिलेगा। तो दोस्तों, यदि आपको आज की हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कीजिएगा। इसे देखने के लिए आप सभी को बहुत-बहुत धन्यवाद।